बाज की ताकत और उडान की उचाई की वज़ा से हमेशा से ही पच्चियों का राजा माना गया है दुनिया भर में बाज के 60 से 20 ज्यादा परजातिया पाई जाती हैं बाज एक ऐसा सकती साली पक्ची है जो की लगब 6 किलो वोजन तक उठा कर आसमान में उड़ सकता है जो की अपने आप में एक रिकॉर्ड है मसारी होते हैं और उनके सिकार में मचली खरगोस गिले हैं एक कम रफ़तार में उनने वाले दूसरे पक्ची यहां तक की लोमडी और हीरन भी सामिल बाज बार बार एक गह ही जगह से दूसरे जगह बिस्तापित नहीं होते हैं यह उम्र बार एक ही जगह पर रहना पसंद करते हैं लेकिन भोजन की कमी होने की स्तित्म ये अपना अस्थान बदल भी सकते हैं बाज के घोशले आकार में बहुत बड़े होते हैं जिनका व्यास लगबख 5-6-4 फूट लंबा हो सकता है यदि पिर्ण मजबूत है तो यह एक ही घोशले का इस्तिमाल हर बार करते हैं और हर साल ने समागरियों का एक्तिर्ट करते हैं लिए कुछ घोशले बहुत भारी भी हो सकते हैं मादा बाज एक से तीन सफेद रंग के अंडे देती है इससे वो 35 दिनों तक सेती है नर बाज की जिम्मेदारी होती है कि वो भोजन और ने समागरी कठा करें बाज के बच्चे बड़ी तेजी से विकास करते हैं और जन्म के बाद यह सब्ता में का वोजन 3-4 किलों तक हो जाता है जैसा कि आप जानते हैं कि इनकी नजर बहुत तेजी होती है पीछे एक वज़ा है यह भी है इनकी गरदन 270 डिगरी तक गुमा सकती है इसके अलावा इनके आखे एक साथ दो बिंदो पर फोकस करती है इन्हें आगे और साइड को एक साथ दिखने की समता मिल जाती है नर बाज का वजन मादा के मुकाबले 25% तक कम होता है बहुत कम लोग को यह पता है कि बाज पानी में तैर भी सकते हैं सिकार के समय बाज भी 100 मिली प्रतिघंटे के इस रप्तार जप्ता मार सकते हैं जबकि इनकी नियमित वडान की रप्ता 30 मिल प्रतिघंटा होती है 1970 में के दवसक के दवनमबाज लगबक लुप्ट हो गए थे इसके बाद भी इन्हों ने एक उलेखनिय वापस वापसी की थी वह इसे तो बाज की अवसत उम्र 20 साल होती है लेकिन 70 साल तक भी जीवित रह सकते हैं इनकी आखे बहुत तेज होती हैं अपने सिकार को पांच किलो मेटर से भी देख लेते हैं और ये अल्ट्रा वाइट लाइट को भी देखने में सकते हैं हिंदू पॉणारी का थाओ के अनुशार बाज को भगवान विश्णू का वाहन माना गया है अज पॉणारी को भी देखने में सकते हैं